Hi everyone, welcome back to my channel. My name is Sugandha Sharma और अभी दो दिन पहले ही Airport Authority of India यानी AAI ने अपनी ऑफिशियल वेबसाइट पे एक रिक्रूटमेंट नोटिस निकाला है Air Traffic Controller के लिए, जिसके लिए ऑल India से men and women, freshers and experience candidates दोनों अप्लाई कर सकते हैं। ATC की जो जॉब है यानी Air Traffic Controller की जो जॉब है, ये India की one of the best jobs में से है सभी एविएशन या एयरपोर्ट जॉब एस्पिरेंट्स के लिए, क्योंकि जो दूसरी एयरपोर्ट जॉब्स होती हैं या तो वो लेस पेड होती हैं क्योंकि वो प्राइवेट जॉब्स होती हैं। अगर आपको एयरपोर्ट पे अच्छी सैलरी चाहिए तो आपको पायलट या कैबिन क्रू बनना पड़ेगा, जो सब लोग नहीं बन पाते हैं। तो अदरवाइज़ अगर आप ग्राउंड स्टाफ या अदर जॉब्स में जाते हैं तो सैलरी थोड़ी सी कम होती है, या अगर आप AAI के थ्रू जाते हैं तो सैलरी आपको ज़्यादा मिलेगी, लेकिन आपकी जॉब लोकेशन एग्जैक्टली एयरपोर्ट नहीं होगी। ATC is one of the best jobs क्योंकि इसमें आपकी जॉब लोकेशन एग्जैक्टली एयरपोर्ट पे ही होती है। आपने एयरपोर्ट पे इस तरीके के टॉवर्स देखे होंगे, ये ATC टावर्स होते हैं और अगर आप ATC पे सिलेक्ट हो जाते हैं तो आप इन्हीं टावर्स में जाके काम करेंगे, तो आपकी जॉब लोकेशन भी एग्जैक्टली एयरपोर्ट ही होगी और आपको जो मिनिमम सैलरी मिलेगी इन हैंड इनिशियली वो आपको कम से कम 75,000 मिलेगी। और अगर आप इंटरनेशनल एयरपोर्ट्स या बड़ी सिटीज़ में पोस्टेड हैं तो up to 80,000 per month initially भी जा सकती है। इस जॉब में आगे काफ़ी ज़्यादा प्रमोशंस होते जाते हैं और आपकी सैलरी भी बहुत हाईली बढ़ती जाती है, इसलिए ATC is an amazing job. आज के वीडियो में हम इस नोटिफिकेशन की डिटेल्स डिस्कस करेंगे, ATC की जॉब्स क्या होती हैं, इसके लिए क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया होता है, क्या Exam Pattern एंड Syllabus होता है, कैसे आप तैयारी कर सकते हैं, ये सब हम इसमें डिस्कस करेंगे। सबसे पहले ATC यानी Air Traffic Controller क्या होता है, इसको सिंपल भाषा में समझने के लिए जैसे रोड पे ट्रैफिक को मैनेज करने का काम ट्रैफिक पुलिस करती है, वैसे ही एयर ट्रैफिक यानी फ़्लाइट्स का जो ट्रैफिक है, यानी इतनी सारी फ़्लाइट्स हैं India में, आपने कभी सोच के देखा होगा कि ऐसा क्यों नहीं होता कि दो फ़्लाइट एक दूसरे के सामने आ जाएं या एक दूसरे से टकरा जाएं, ना हवा में टकराती हैं ना रनवे में टकराती हैं, तो पायलट्स को कैसे पता चलता है कि मुझे ये रास्ता लेना है या ये रास्ता अवॉइड करना है क्योंकि यहाँ से दूसरी फ़्लाइट आ रही होगी, या जब वो रनवे पे लैंड होने वाले होते हैं तो उन्हें कैसे पता होता है कि रनवे खाली है कि नहीं। आपने कई बार देखा होगा, बहुत कॉमन है कि कई बार जब एयरपोर्ट खाली नहीं होता, रनवे खाली नहीं होता, वहाँ पे ऑलरेडी बहुत सारी फ़्लाइट्स होती हैं, तो कोई जहाज़ ऐसे हवा में ही चक्कर लगाता रहता है। तो ये चीज़ पायलट को कैसे पता चलती है कि रनवे खाली नहीं है, क्योंकि पायलट का जो कम्युनिकेशन है सीधा Air Traffic Controller के साथ होता है, जो ये देख के बताते हैं कि अभी रनवे खाली नहीं है, जो ये मैनेज करते हैं कि रनवे अर्लीस्ट खाली हो जाए ताकि जो फ़्लाइट ऑपरेशंस हैं स्मूथली चल पाएँ। तो ये सारा काम ATC करती है। तो किसी भी फ़्लाइट के टेक ऑफ होने से लेकर के हवा में जब तक वो है तब तक ट्रैफिक को मैनेज करना, क्योंकि एक ही लोकेशन से एट वन टाइम कई सारी फ़्लाइट्स निकल रही होती हैं। जैसे आप दिल्ली एयरपोर्ट ले लीजिए, मुंबई एयरपोर्ट ले लीजिए, यहाँ से इतनी ज़्यादा फ़्लाइट्स उड़ती हैं, तो ताकि सेफ्टी मेंटेन रहे और कोई भी दो फ़्लाइट्स एकदम से आमने सामने ना आ जाएँ या सेम रनवे पे ना आ जाएँ, इसका ध्यान रखने के लिए ATC रिस्पॉन्सिबल होता है। अगर आपको ATC के बारे में और ज़्यादा डिटेल्स जाननी है तो मैंने इसके ऊपर ऑलरेडी एक डेडिकेटेड वीडियो बना दिया था कई साल पहले, आप वो देख सकते हैं। या अगर आप चाहते हैं, क्योंकि वो वीडियो चार साल पुराना है, हो सकता है कुछ चीज़ें चेंज हो गई हों, आप चाहते हैं अगर मैं इसके ऊपर लेटेस्ट 2024 के हिसाब से ATC बनने का जो पूरा प्रोसेस है और इन डेप्थ जो इसका पूरा डिस्क्रिप्शन है मैं आपको बताऊं, जो लेटेस्ट अपडेट्स हैं उसके साथ एक नई वीडियो बना दूंगी। सो, इसके लिए जो जॉब वैकेंसीज निकली हुई हैं ये Junior Executive की पोस्ट पे हैं, हमेशा Junior Executive की पोस्ट पे ही निकलती हैं। अभी जो नोटिस आया है वो एक बहुत छोटा सा नोटिस है जिसमें ये बताया गया है कि बहुत ही जल्दी इसकी वैकेंसीज आने वाली हैं। नेक्स्ट टेन टू फिफ्टीन डेज़ या फिफ्टीन टू ट्वेंटी डेज़ में इसका डिटेल्ड नोटिफिकेशन आ जाएगा। तो हम आज इसके बारे में क्यों बात कर रहे हैं, क्योंकि ATC की प्रिपरेशन करने के लिए आपको थोड़ा सा पढ़ाई करनी पड़ेगी, इसमें आपको एग्ज़ाम क्रैक करना पड़ता है। वेल टू बी ऑनेस्ट थोड़ी सी नहीं, थोड़ी ज़्यादा ही पढ़ाई करनी होगी, और ताकि आप उस एग्ज़ाम की प्रिपरेशन अभी से शुरू कर दो, क्योंकि ATC ने एटलीस्ट ये बता दिया है, सॉरी AAI ने एटलीस्ट ये बता दिया है कि ATC का नोटिफिकेशन तो आने ही वाला है। तो अगर आप इस फॉर्म के लिए अप्लाई करना चाहते हैं ताकि आप अपनी प्रिपरेशन स्टार्ट कर पाएँ। देखिए, सबसे पहले नंबर ऑफ वैकेंसीज़ के बारे में आपको बताऊं तो लास्ट ईयर 400 थी, तो इस बार उससे कम भी हो सकती हैं, उससे ज़्यादा भी हो सकती हैं। आप 20-30% प्लस माइनस करके चलिए। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की बात करें तो इसके लिए मैन एंड वुमेन दोनों अप्लाई कर सकते हैं India के किसी भी स्टेट एंड सिटी से, and freshers and experience candidates दोनों अप्लाई कर सकते हैं। इसमें एज समवेयर 18 टू 28 और 20 टू 28 मांगते हैं। Uh, 28 actually at the time of recruitment होता है, तो जब आप फॉर्म भर रहे हैं तब आप अगर 27 साल के या 27 साल कुछ महीने के हैं तो आप अप्लाई कर सकते हैं। 28 साल के अगर आप ऑलरेडी हो चुके हैं तब आप फॉर्म नहीं भर सकते, तो आप इसको अराउंड 27 प्लस लेके चलिए। बाकी जब डिटेल नोटिफिकेशन आएगा तो मैं आपको बताऊंगी। अभी जो मैं आपको क्राइटेरिया बता रही हूँ ये 2022 के नोटिफिकेशन के हिसाब से बता रही हूँ। नेक्स्ट, इसमें क्वालिफिकेशन क्या मांगी होती है? कोई भी ग्रेजुएट जिसके ग्रेजुएशन में फिजिक्स एंड मैथ्स दो सब्जेक्ट्स थे, आपने चाहे BSc in physics and maths किया हो या बीएससी इन मैथ्स या BSc in physics and the other subject was one of your subject, या आपने बीई किया हो, बीटेक किया हो इसके लिए, तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। आपके बीई, बीटेक या एमटेक में फिजिक्स एंड मैथ्स जो भी आपकी क्वालिफिकेशन है उसमें फिजिक्स एंड मैथ्स आपके दो सब्जेक्ट्स होने चाहिए। इसके अलावा आपके जो ओवरऑल ग्रेजुएशन में परसेंट है वो मिनिमम 60% मार्क्स हों, ये भी इसमें मांगा गया है। लेकिन ये अगेन जो पिछले सभी नोटिफिकेशन आए हैं उसके हिसाब से है। 80-90% चांसेस हैं कि जो मैं आपको क्राइटेरिया बता रही हूँ उसमें कुछ भी चेंज नहीं होगा, क्योंकि पिछले कई सालों से यही क्राइटेरिया चला आ रहा है। लेकिन जब इसका डिटेल नोटिफिकेशन आएगा आप तब भी अपनी संतुष्टि के लिए ज़रूर पढ़ के देखें। इसका जो डिटेल नोटिफिकेशन है वो A A I dot aero पे आएगा, जो इसकी ऑफिशियल वेबसाइट है, जिसको खुलने में कुछ पाँच मिनट का समय लग जाता है कई बार हाई इंटरनेट स्पीड पे भी। तो जब आप ये वेबसाइट खोलें तो थोड़ा पेशेंस के साथ खोलें।
और बाकी अगर आप चाहते हैं जब इसके बारे में डिटेल्ड नोटिफिकेशन आए तो मैं वीडियो बना दूं तो आप मुझे वो भी बता सकते हैं। बाकी इसमें एक और चीज़ ये मांगी गई है कि आपकी इंग्लिश बहुत अच्छी होनी चाहिए। अगर आप एक एविएशन एस्पिरेंट हैं तो आपको एक चीज़ पता होगी, एक बहुत फेमस कहावत है एविएशन फील्ड में that English is the language of sky, जिसका मतलब है कि अगर आप एविएशन में काम करते हैं तो आप चाहे Air Traffic Controller हैं, चाहे आप पायलट हैं, चाहे आप कैबिन क्रू हैं, आपको इंग्लिश आना और बहुत फ्लुएंट इंग्लिश आना कंपलसरी होता है, क्योंकि फ़्लाइट्स जो हैं कई बार इंटरनेशनली ट्रैवल करती हैं, यानी हो सकता है कि किसी और देश के जो पायलट हैं वो यहाँ पे लैंड कर रहे हैं या यहाँ से गुजर रहे हैं, और जब ATC उनके साथ कम्युनिकेट करता है तो ऐसा हो सकता है कि ATC की जो लैंग्वेज है वो कोई और हो, तो ताकि ये लैंग्वेज बैरियर या जो कम्युनिकेशन गैप है उसको अवॉइड किया जाए, इसके लिए सभी एविएशन स्टाफ को इंग्लिश आना कंपलसरी होता है। Exam Pattern and Syllabus की बात करते हैं, इसमें आपका एक ही पेपर होगा और उस पेपर के लिए आपको एक चीज़ याद रखनी है, 120। इसमें आपके टोटल 120 क्वेश्चंस आएंगे जो 120 मार्क्स के होंगे, जिससे करने के लिए आपको 120 मिनट्स मिलेंगे, यानी हर क्वेश्चन एक मार्क्स का होगा और आपको करने के लिए एक मिनट मिलेगा। इसके मैं आपको सब्जेक्ट्स बता दूं तो इसमें दो पार्ट्स हैं, tech side and non tech side. Tech में आपका फिजिक्स एंड मैथ्स का पेपर रहेगा, नॉन टेक में आपका English, general knowledge, maths and reasoning रहेगा, यानी टोटल आपके 6 सब्जेक्ट्स आ रहे हैं। अब इस पूरी वीडियो का जो मोटो है वो ये है कि ATC का फॉर्म बहुत जल्दी आउट होने वाला है और आपको इसके लिए तैयारी शुरू कर देनी चाहिए। तो आप इसके लिए तैयारी कैसे शुरू कर सकते हैं, इसकी जो कुछ Helpful Books हैं वो मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दी हैं आपको, आप वहाँ से चेक कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आप खुद भी एक बार नोटिफिकेशन पढ़ना चाहते हैं तो मैंने इसका पीडीएफ लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, आप वहाँ से चेक कर सकते हैं। अगर आपको इससे रिलेटेड कोई भी डाउट है तो आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं।